ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। इस जानकारी के बिना कुंडली का विवेचन कर पाना संभव नहीं है। इसके बिना कुंडली का विवेचन आप कर ही नहीं सकते। इसके बारे में तो सोच ही नहीं सकते कि आप कुंडली का विवेचन कर सकते हैं। जब तक आज के इस वीडियो में जो जानकारी बताई जा रही है, जानकारी आपके पास उपलब्ध नहीं है तो कुंडली का विवेचन नहीं किया जा सकता है। और यदि यूँ कहें कि इस जानकारी के बिना कुंडली का विवेचन कर पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, तो भी कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि आज के इस वीडियो में जो बातें बताई जा रही हैं, जो जानकारी आपको दी जा रही है, यह कुंडली के विवेचन में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है। प्रस्तुत है आपके सामने आज के वीडियो की हेडिंग, कुंडली के भावों में ग्रहों की अवस्थाएँ। जी हाँ, कुंडली के भाव में ग्रहों की अवस्थाएँ अलग-अलग होती हैं और वे कौन-कौन सी होती हैं, उन्हीं की जानकारी आज के इस वीडियो में हम प्राप्त करने जा रहे हैं। कुंडली विवेचन में ग्रहों की अवस्थाएँ जानना बहुत ज़रूरी है। ग्रहों की अवस्थाएँ, उनकी डिग्री, उनका अंश, उनका कला, सब कुछ एक ही मायने होता है और इनको जानना बेहद ज़रूरी है। यदि आपको यह नहीं मालूम है कि ग्रह किस अवस्था में है, उनकी डिग्री कितनी है, उनका अंश कितना है, उनका कला कितना है, उनकी स्थिति क्या है, इसके बिना कुछ भी नहीं किया जा सकता है, कोई विवेचन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि उनके अंशों के द्वारा ही, उनकी अवस्था के अनुसार ही उनकी प्रबलता, उनकी शक्ति, उनका बलाबल देखा जाता है कि वे किस स्थिति में हैं, कितनी शक्ति है, और यदि शक्ति है तभी वे अपना परिणाम दे पाएंगे। यदि शक्ति नहीं है तो कोई भी ग्रह आपकी कुंडली में, आपके जीवन में कोई भी भला बुरा कोई भी परिणाम देने में समर्थ नहीं है। और इस बात की जानकारी प्राप्त करने के लिए सबसे पहले हमको एक कुंडली का डायग्राम बनाना होगा, उसके बाद ही सारी बातें समझ में आने वाली हैं। तो आइए कुंडली का डायग्राम ले लेते हैं। प्रस्तुत है आपके सामने एक लग्न चक्र या कुंडली चक्र का डायग्राम, जो कि एक आयताकार बॉक्स के रूप में है और यह आयताकार बॉक्स लग्न चक्र या कुंडली चक्र कहलाता है। यदि आपको जानकारी है तो अच्छी बात है, यदि नहीं जानकारी है तो मेरा पिछला वीडियो देखते आइए, आपको सब कुछ जानकारी मिलता जाएगा। और यदि यहाँ पर आके सीधे समझना चाह रहे हो तो पूरी बात समझ में नहीं आएगी, इसलिए आपसे विनती करूंगा, गुजारिश करूंगा कि आप मेरे पिछले वीडियो देखते हुए आइए। और जो लोग मेरे इस चैनल पर मेरे वीडियो को देखते आ रहे हैं उनको तो बिल्कुल सब कुछ समझ में आ रहा होगा कि यह एक आयताकार बॉक्स है जो कि एक लग्न चक्र कहलाता है, कुंडली चक्र कहलाता है। यह पूरे 360 अंश का होता है। 360 अंश का कैसे होता है, सबसे पहले तो एक छोटा सा गणितीय फार्मूला आपको बता दूं कि यह चार समकोण बना रहा है। चार समकोण बनने के कारण यह 360 अंश का है। क्यों? क्योंकि एक समकोण 90 अंश का होता है। यदि आप गणित जानते हैं, गणित के स्टूडेंट रहे हैं, तो आप जानते होंगे कि एक समकोण 90 अंश का होता है और चार समकोण मिलकर के 90 90 90 90 चार बार मिला दिया जाए तो 360 अंश ही होता है।
तो इस तरह से यह पूरा कुंडली चक्र 360 अंश का होता है। और दूसरी बात में हम चलें या दूसरी विचारधारा से इसको समझने का प्रयास करें तो यह कुंडली चक्र पूरे ब्रह्मांड का प्रतिनिधित्व करता होता है, पूरे ब्रह्मांड का प्रतिनिधित्व इसी के जिम्मे पर होता है। इसलिए पूरा ब्रह्मांड इसी में समाया हुआ है, पूरा ब्रह्मांड इसी में छिपा हुआ है। और यदि आपको पता हो तो पूरा ब्रह्मांड भी एक गोलाकार गेंद की तरह है और कोई भी गोल वस्तु, गोल आकार की कोई भी वस्तु 360 अंश का होता है। और यही कारण है कि ब्रह्मांड और यह कुंडली का चक्र दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, 360 अंश के ही होते हैं। संपूर्ण कुंडली 360 अंश का होता है, अभी मैंने बताया ही। और इसे 12 भागों में विभाजित किया गया है। अब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि 12 भाग में क्यों विभाजित किया गया है। क्योंकि 12 राशियां होती हैं और 12 राशियों को एक एक घर चाहिए, एक एक कमरा चाहिए, उनको निवास करने के लिए एक एक कमरा चाहिए। इसलिए इस पूरे ब्रह्मांड को, इस पूरे सृष्टि नुमा इस लग्न चक्र को 12 भागों में विभाजित कर दिया गया, 12 कमरों में विभाजित कर दिया गया है, जिससे कि सभी राशियों को एक एक कमरा दिया जा सके। सभी घरों में या सभी भावों में या सभी कमरों में राशियों के अनुसार उनके स्वामी ग्रह बैठे होते हैं। सभी घरों में एक एक राशियां होती हैं और जो उन राशियों के स्वामी ग्रह हैं वही उस भाव के स्वामी हो जाते हैं। 12 राशियां हैं और उन 12 राशियों के जो 7 भौतिक पिंड वाले ग्रह हैं उनके स्वामी होते हैं और वही स्वामी इन 12 घरों के स्वामी कहलाते हैं। और राशि के अनुसार जो ग्रह जहां पर बैठे हुए हैं उन्हीं ग्रहों की अवस्थाओं का अध्ययन करना है, उन्हीं ग्रहों की डिग्री का अध्ययन करना है, उन्हीं ग्रहों की कलाओं का अध्ययन करना है और उन्हीं घरों के अंश का अध्ययन करना है। तो इस वीडियो में पूरे विस्तार से आइए आगे बढ़ते हैं। एक घर में, चाहे आप 12 में से कोई भी घर ले लें, एक घर में बैठे हुए ग्रह, कोई भी ग्रह किसी भी भाव में किसी भी घर में बैठा हुआ है तो वह 30 डिग्री चलता है। और वह कैसे 30 डिग्री चलता है? संपूर्ण ब्रह्मांड या संपूर्ण लग्न चक्र 360 अंश का होता है, जो कि 12 भागों में विभाजित किया गया होता है, जो कि 12 कमरों के रूप में है। तो यदि आप 360 को बराबर बराबर 12 भागों में बांट देते हैं तो क्या होता है, 360 को 12 भाग में विभाजित कर दीजिए, बांट दीजिए तो 30 बचता है। और वही 360 अंश को 12 भाग में बांटने के बाद 30 डिग्री बचता है और वही 30-30 डिग्री एक एक भाव को मिला हुआ होता है। और जब एक भाव को 30 डिग्री मिली है तो जो ग्रह उस घर में बैठ रहे हैं वे बैठे नहीं होते हैं, वे सदैव चलायमान होते हैं, अपनी स्थिति के अनुसार पे वे चलते रहते हैं और यहाँ से चलते हुए यहाँ तक पहुँचते हैं, उसके बाद दूसरे भाव में प्रवेश कर जाते हैं।
तो जब एक भाव 30 अंश का है तो वे ग्रह भी 30 अंश तक चलते हैं। एक भाव में शून्य से लेकर के 30 अंश तक चलते हुए आगे बढ़ते जाते हैं। उसके बाद जब 30 अंश को पार कर जाते हैं तो फिर दूसरे भाव में प्रवेश करते हैं। तो इस तरह से देखें तो प्रत्येक भाव 30 अंश का होता है और उसमें बैठे हुए ग्रह भी 30 अंश ही चलते हैं, प्रत्येक भाव में 30 अंश तक चलते हैं। यहाँ पर ये देख सकते हैं प्रत्येक ग्रह एक घर में या एक भाव में 30 डिग्री तक चलता है, अर्थात 30 अंश तक चलता है, या यूं कहें 30 कला तक चलता है। और जब कोई ग्रह किसी भाव में 1 से लेकर के 30 डिग्री तक चलता है तो वह अपनी अवस्थाएं बदलता रहता है। जब एक में है तो अलग, 15 में है तो अलग, 30 में चला गया तो अलग अवस्था बनेगा। इस तरह से 1 से लेकर के 30 डिग्री तक जाते जाते वे ग्रह अलग अलग रूप में अलग अलग अवस्थाएं परिवर्तित करते रहते हैं। यदि आप इसको इस कल्पना के तौर पर माने कि एक घर में बैठा हुआ है एक मनुष्य और वह मनुष्य उस घर में अपनी पूरी ज़िंदगी बिताता है, तो क्या होता है, जब वो बचपन में पैदा होता है तो अलग अवस्था कहलाती है, थोड़े दिन बाद अलग अवस्था कहलाता है, थोड़े दिन बाद अलग अवस्था, थोड़े दिन बाद अलग अवस्था और अंत में अलग अवस्था कहलाता है। इसी तरीके से एक भाव में एक घर में बैठे हुए ग्रह भी बचपन से लेकर के बुढ़ापे तक का सफ़र तय करते हैं। तो इस तरह से इनकी अवस्थाएं निर्धारित की जाती हैं, उनकी डिग्री के अनुसार पर उनकी अवस्थाएं निर्धारित की जाती हैं। सभी ग्रहों को प्रत्येक घर में या प्रत्येक भाव में पांच अवस्थाओं के रूप में विभाजित किया जाता है। उनको पांच रूप में विभाजित किया गया है, उनकी पांच अवस्थाएं निर्धारित की गई हैं। कैसे कैसे उनकी अवस्थाओं को निर्धारित किया गया है, आइए एक एक करके देखते हैं। प्रत्येक भाव में ग्रहों को उनकी डिग्री के अनुसार पर पांच भागों में विभाजित किया गया है। आप देख रहे हैं एक, दो, तीन, चार और पांच। और इस पांच भाग में कैसे विभाजित किया गया, तो पांच भाग में विभाजित करने के लिए इस 30 डिग्री को पांच भाग बराबर बराबर भागों में विभाजित किए तो क्या हुआ, एक भाग हमको 6 अंश का मिला। तो इस तरह से देखें तो 0 से 6 अंश, 6 से 12 अंश, 12 से 18 अंश, 18 से 24 अंश और 24 से 30 अंश। तो इस तरह से पांच भागों में, पांच अवस्थाओं में इन ग्रहों को बांट दिया गया और प्रत्येक अवस्था में इनके काम करने की प्रबलता भी अलग-अलग होती है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि 0 से 6 डिग्री तक यदि कोई ग्रह है, उसकी स्थिति यदि 0 से 6 डिग्री के मध्य है तो उसका परिणाम, चाहे वो शुभ परिणाम हो चाहे अशुभ परिणाम हो, मात्र 25% ही मिलेगा। और 6 से 12 डिग्री तक है तो 50% मिलेगा, 12 से 18 डिग्री तक है तो 100%। यहाँ पर वह पूरे बलाबल में होता है, पूरे मध्य अवस्था में होता है, पूर्ण युवा अवस्था में होता है, तो पूरे शक्ति के साथ 100% अपना परिणाम देता है, चाहे वो अच्छा करे चाहे बुरा करे, लेकिन पूरे 100% कर देता है।
उसके बाद जब हम 18 से 24 की ओर जाते हैं तो उसकी अवस्था ढलने लगती है और वह पुनः पचास परसेंट, पचास प्रतिशत परिणाम देने में सफल होता है, या उसकी अवस्था ऐसी हो जाती है कि वह कम काम कर पाता है, उसकी अवस्था ढलने लगती है। और जब वह 24 से 30 डिग्री की ओर चला जाता है तो उसकी अवस्था बिल्कुल ढल गई होती है और वह पुनः 25% तक ही आपको फल दे पाएगा, चाहे अच्छा करे या बुरा करे। और यदि कोई ग्रह शून्य से दो डिग्री तक है या 28 से 30 डिग्री तक है तो उसका परिणाम शून्य हो जाता है। क्यों? वह बलहीन हो जाता है और निष्क्रिय हो जाता है। और ऐसा क्यों है कि शून्य से एक तक या 28 से 30 तक वह शून्य हो जाता है, निष्क्रिय हो जाता है? तो आपको मैं पुनः एक उदाहरण देना चाहूँगा कि यदि कोई बच्चा उत्पन्न हो रहा है, पैदा हो रहा है, जन्म ले रहा है, तो वह कुछ दिनों तक बिल्कुल बलहीन रहता है, उसको दूध आपको पिलाना पड़ता है, भोजन आपको कराना पड़ता है, वो उसमें कोई शक्ति नहीं रहती है, उसमें हिलने डुलने तक की शक्ति नहीं होती है। तो वही स्थिति है कि जब बच्चा पैदा हो रहा है या ग्रह शुरुआती दौर पर है एक से दो डिग्री तक, तो उसमें कोई शक्ति ही नहीं है, तो आपको परिणाम कहाँ से देगा। और अंत में यदि वही स्थिति देखें कि कोई व्यक्ति मरने वाला है, मरणासन में है और वह बिस्तर में पड़ा है, उसको कोई होश नहीं है, कोई शक्ति नहीं है, उसको आप पानी ले जाकर दे रहे हैं, भोजन ले जाकर दे रहे हैं, तो आपके लिए वो क्या करेगा? कुछ भी नहीं करेगा और वह चुपचाप पड़ा रहेगा। इसलिए यहाँ पर भी और यहाँ पर भी शून्य प्रतिशत परिणाम हो जाता है। क्यों? क्योंकि वह बलहीन होकर के निष्क्रिय हो जाते हैं। तो ये आप अभी तक समझ गए कि ग्रहों की अवस्थाएं क्या होती हैं और वह किस किस अवस्था में कैसे कैसे परिणाम देता है। लेकिन इसके बाद इन पांच अवस्थाओं के नाम भी निर्धारित किए गए हैं और इन पांच अवस्थाओं के क्या-क्या नाम निर्धारित किए गए हैं, आइए वह भी देखते हैं। प्रस्तुत है आपके सामने एक नई हेडिंग, कुंडली के ग्रहों की अवस्थाओं के नाम। जी हाँ, हम जैसा कि आपको बताया कि पांच भाग में ग्रहों की अवस्थाओं को विभाजित किया गया है, लेकिन उनका नाम क्या-क्या है, उनको किस-किस नाम से आप जानेंगे, वह भी समझना आपको जरूरी है कि वह किस अवस्था को निर्धारित हो रहा है। सबसे पहले आप अवस्थाओं के नाम जान लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस स्थिति में किस नाम को निर्धारित किया जाता है। तो एक नाम होता है बाल्यावस्था, दूसरा नाम होता है कुमार अवस्था, तीसरा नाम होता है पूर्ण युवा अवस्था, चौथा नाम होता है वृद्धावस्था और पांचवा नाम होता है मृत अवस्था। तो इस तरह से ग्रहों के पांच नाम होते हैं और उस पांच भाग को पांच नामों से निर्धारित किया जाता है। तो उनको कैसे कैसे निर्धारित किया जाता है, क्यों? क्योंकि सभी भावों में एक ही प्रकार का नाम नहीं निर्धारित किया जाता है। जब भी कोई ग्रह किसी भाव में बैठता है तो यदि शून्य से लेकर के छः डिग्री तक है तो उसका एक ही नाम प्रत्येक भाव में नहीं होगा, अलग-अलग होता जाएगा। यदि 24 से 30 तक है तो 24 से 30 तक में भी प्रत्येक भाव में एक जैसा नाम नहीं होगा, अलग-अलग नाम उसका निर्धारित होगा। और वह नाम कैसे निर्धारित होता है, उन भावों में बैठी हुई राशियों के आधार पर निर्धारित होता है।
प्रस्तुत है आपके सामने यह एक चार्ट। इस चार्ट के माध्यम से आपको सब कुछ समझ में आने वाला है, क्योंकि इसको हम पांच भाग में बांट दिए हैं, शून्य से छः, छः से बारह, बारह से अठारह, अठारह से चौबीस और चौबीस से तीस तक। इस तरह से पांच बराबर भागों में पांच अवस्थाओं के अनुसार पर बांट दिए हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपको यह दिखाई दे रहा है कि विषम राशि और सम राशि, विषम राशि में ये नाम, सम राशि में ये नाम। अब आपको हम बता देते हैं, सबसे पहले विषम राशि। यदि विषम राशि में कोई भी ग्रह है, विषम राशि में आप देख रहे हैं कि मेष, मिथुन, सिंह, तुला, धनु और कुंभ, यह कोई भी राशि हो और इसमें कोई भी ग्रह बैठा हो तो वह यदि शून्य से छः तक है, शून्य से छः अंश तक है तो बाल्यावस्था में कहलाएगा। और इन्हीं राशियों में यदि छः से बारह अंश के बीच है तो वह कुमार अवस्था कहलाएगा। और इन्हीं विषम राशियों में यदि वह बारह से अट्ठारह अंश तक है तो पूर्ण युवा अवस्था कहलाएगा। और इन्हीं विषम राशियों में यदि वह 18 से 24 अंश तक है तो वृद्धावस्था कहलाएगा, ढलती उम्र हो जाएगी उसकी। और इन्हीं विषम राशियों में यदि वह 24 से 30 अंश तक है तो मृत अवस्था कहलाएगा। तो इस तरह से आप इन अंशों के निर्धारण के अनुसार पर विषम राशियों के नाम आप जान चुके हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं तो सम राशि की ओर आते हैं। सम राशि वृष, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर या मीन, इन राशियों में से कोई भी राशि हो और उस पर जो ग्रह बैठा हो उसका नाम इसके अनुसार पर होगा, सम राशि के अनुसार पर होगा। तो क्या होगा? यदि सम राशि में अर्थात इन राशियों में कोई भी ग्रह बैठा हुआ है, उसकी डिग्री, उसका अंश यदि शून्य से छः अंश तक है तो वह मृतावस्था कहलाएगा। यदि इन्हीं राशियों में अर्थात सम राशि में छः से बारह अंश के मध्य कोई ग्रह है तो वह वृद्धावस्था कहलाएगा। और इसी सम राशि में इन्हीं राशियों में से कोई भी ग्रह बारह से अट्ठारह अंश तक होगा तो वह पूर्ण युवावस्था में होगा, वह पूर्ण युवावस्था का नाम कहलाएगा। और यदि इन्हीं सम राशियों में ही, इन राशियों में यदि कोई ग्रह बैठा हुआ है, उसकी डिग्री 18 से 24 अंश तक है तो वह कुमार अवस्था में कहलाएगा, उसका नाम कुमार अवस्था होगा। और अंत में यदि 24 से 30 अंश तक है इन्हीं सम राशियों में तो वह बाल्यावस्था कहलाएगा। तो यहाँ पर अब आप देख रहे हैं कि जो विषम राशि है, विषम राशि में जो शून्य से लेकर के तीस तक जो क्रम है, बाल्यावस्था, कुमार अवस्था, पूर्ण युवावस्था, वृद्धावस्था और मृतावस्था, और वही चीज सम राशि में विपरीत हो गया। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मृत अवस्था अंत में है तो यहाँ प्रारंभ में है, यहाँ पे चौथे नंबर पे है तो दूसरे नंबर पे है, पूर्ण युवावस्था तो मध्य में ही आ गए। अब कुमार अवस्था यहाँ है तो ये चला गया यहाँ, और बाल्यावस्था यहाँ है तो चला गया यहाँ। तो आप देख रहे हैं कि विषम राशि में जो क्रम सीधे गया, सम राशि में वही क्रम उल्टा होता आया। तो यह फर्क है सम राशि और विषम राशि में उपस्थित ग्रहों के नाम पर। तो मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो आपके बहुत काम का होगा और यह पूरी बात समझ में आ गई होगी। यदि इसमें कोई भी बात आपको समझ में नहीं आ रही होगी तो कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझसे पूछ सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि क्या समझ में नहीं आया, मैं उसका जवाब दूंगा आपको। और मैं समझता हूं कि यह वीडियो आपको पूरी तरह से समझ में आ गई होगी।
और आज के वीडियो में जो जानकारी प्रस्तुत की गई है ज्योतिष विज्ञान की बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। और यदि आप ज्योतिष सीख रहे होंगे तो इस वीडियो में जो जानकारी आपके सामने प्रस्तुत की गई है इसको पूरी तरह से आप अपने कॉपी पेन में नोट कर लीजिए, आपको काम आने वाला है। और यदि आप मेरी जानकारी से संतुष्ट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको ऐसा लगता है कि आपका कोई मित्र, आपका कोई सखा यदि यह जानकारी जानना चाहता है तो उस तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइएगा। और यदि आप मेरे इस चैनल पर नए मेहमान के रूप में आए हों तो आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और साथ में घंटी के बटन को भी ऑन करना मत भूलिएगा, जिससे कि जब जब मैं आपकी सेवा में वीडियो अपलोड करूंगा, वीडियो प्रस्तुत करूंगा तो यूट्यूब महोदय आपको सूचना दे देंगे घंटी बजा करके कि घंटी बज गई है और वीडियो अपलोड हो चुका है, आप देखिए और ज्योतिष सीखिए। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत। आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ अलविदा, बाय बाय, धन्यवाद।